आज के वीडियो में आप लोग को क्या करने वाले हैं, आप सबको मालूम होना चाहिए। मालूम होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? मालूम होना चाहिए। आज के वीडियो में आप लोग को क्या करेंगे, रसायन विज्ञान, ठीक है, रसायन विज्ञान यानी chemistry के 10, कितना बाबू, 10 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न, वो भी आंसर के साथ क्या करेंगे इस वीडियो में आप लोग को बतलाएंगे। और ये सारे प्रश्न जो है, यानी ये सारे क्वेश्चन जो है सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए क्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। जैसे आपका हो गया Bihar SSC, BPSC, SSC, railway, bank, इन सारे प्रतियोगिता परीक्षा के लिए ये दसों क्वेश्चन जो है ना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और ये सारा क्वेश्चन जो है प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है। और ये सब क्वेश्चन जो है ना बार बार पूछा जाता है, बार बार आता है एग्जाम में। तो इन सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग कर लेना, और नहीं करोगे तो पक्का एग्जाम में पछताओगे। हल्का में नहीं लेना ये सब क्वेश्चन। ये सब क्वेश्चन जो है अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये सारे क्वेश्चन जो है क्वेश्चन बैंक से हम सेलेक्ट किए हैं और क्वेश्चन बैंक से वही क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं जो एग्जाम में बार बार आता है, यानी बार बार पूछा जाता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन देखोगे ना आप लोग को सारा चीज आप लोग को समझ में आ जाएगा कि न सर जो बोल रहे हैं ना सही है बोल रहे हैं। चलिए पहला क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए, हरा कशिश, ये क्वेश्चन नंबर एक है। आप क्वेश्चन नंबर एक है आपका हरा कशिश। वहां तो आपका चार ऑप्शन दिया हुआ रहेगा, हम ऑप्शन तो ऑप्शन नहीं देंगे, ऑप्शन तो ऑप्शन देंगे ना तो ज्यादा वीडियो जो है लॉन्ग हो जाएगा, फिर आप लोग को अच्छा नहीं लगेगा, और नहीं लगेगा तो आप लोग वीडियो आप लोग नहीं देखोगे, घर सर कितना लंबा चौड़ा वीडियो बना दिए हैं, एक घंटा आधा घंटा वीडियो होता है कहीं, ठीक है। आप लोग जो है ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन चाहते हो और वीडियो भी छोटा चाहते हो, तो इसलिए ऑप्शन हम नहीं दे रहे हैं बाबू, ठीक है। डायरेक्ट आप लोग को आंसर बता देंगे, और इंपॉर्टेंट का सब क्वेश्चन बतला है, सब क्वेश्चन का आंसर कर ही लेना, ठीक है। हरा कशिश, ठीक है, हरा कशिश का रासायनिक सूत्र, ये वाला अच्छा क्वेश्चन है, कई बार जो है प्रतियोगिता परीक्षा में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए देख लीजिए हरा कशिश का रासायनिक सूत्र क्या होता है, ठीक है। तो आपका होता है, याद रखना, ठीक है, एफ ई एस ओ फोर, ठीक है, इंटू सेवन एच टू ओ, ये आपका जो है ना हरा कशिश का रासायनिक सूत्र हुआ। इसको आप याद ही कर लेना। जिस ऑप्शनवा में आप देखोगे F E S O four into seven H two O, समझ जाना वो आपका राइट आंसर है। और हरा कशिश का रासायनिक सूत्र आप लोग याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है तो इंपॉर्टेंट है बाबू। और देख लीजिए ये वाला क्वेश्चन आपका आया हुआ है आर आर सी, ठीक है, दक्षिण पूर्व रेलवे ग्रुप डी परीक्षा तेईस ग्यारह दो हजार चौदह को ये क्वेश्चन आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है और कई प्रतियोगिता परीक्षा में ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो सारा लिखेंगे ना तो आपके जगह भी नहीं है, कहाँ लिखेंगे कि कौन कौन एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। तो बस एक एग्जाम में बता दिए कि ये वाला क्वेश्चन जो है आर आर सी दक्षिण पूर्व रेलवे ग्रुप डी परीक्षा तेईस ग्यारह दो हजार चौदह को आया है, यानी पूछा गया है क्वेश्चन है, ठीक है, हो गया कंप्लीट। चलिए क्वेश्चन नंबर दो देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर दो, ये भी क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, और इसका आंसर हमको लगता है सबको पता होगा, ठीक है, लगभग सब कोई बच्चा जानते हो इनका आंसर। बिजली, ठीक है, बिजली के बल्ब का फिलामेंट, ठीक है, बिजली के बल्ब का फिलामेंट जो है डैश का बना होता है, यानी किसका बना होता है, बिजली का, ठीक है, बिजली के बल्ब का, यानी बिजली के बल्ब का फिलामेंट जो होता है ना वो किसका बना होता है। तो ऑप्शन तो वहां दिया हुआ रहेगा चार ठो, तो हम डायरेक्ट आप लोग को क्या कर देते हैं, आंसर बता देते हैं। टंगस्टन, याद रखना टंगस्टन, जिस ऑप्शन में टंगस्टन देखोगे ना वो आपका राइट आंसर हो जाएगा, आपका सही जवाब हो जाएगा। ये टंगस्टन जो है ना सही जवाब है, यानी बिजली के बल्ब का फिलामेंट डैश का बना होता है, तो टंगस्टन का बना होता है। यहाँ पे लिख दिया ना टंगस्टन। और ये वाला क्वेश्चन कब आया है अब देख लीजिए, RRC Kolkata, RRC Kolkata railway group D परीक्षा 24/11/2013, ये क्वेश्चन आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। RRC Kolkata railway group D परीक्षा 24/11/2013 को ये क्वेश्चन आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। और भी ये जो है ना कई बार प्रतियोगिता परीक्षा में आया हुआ क्वेश्चन है, याद रख लेना बाबू, ठीक है। इसका आंसर टंगस्टन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देख लीजिए, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। पोटेशियम डाइक्रोमेट, पोटेशियम डाइक्रोमेट नाम सुने हो ना आप लोग का, जो है इनका रासायनिक सूत्र आप लोग को पता होगा, हमको तो लग रहा है कि आप सबको पता है, ठीक है। चलिए आप लोग पढ़ने वाले बच्चे हो, इसका आंसर हमको लग रहा है आप सबको मालूम है। पोटेशियम डाइक्रोमेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है, ये क्वेश्चन नंबर तीन है। और ये क्वेश्चन देख लीजिए, रेलवे टेक्निकल परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है, यानी ठीक है। अब कौन सा वर्ष में पूछा गया है वो हम नहीं लिख पाए हैं, ठीक है, तो याद रखना ये रेलवे टेक्निकल परीक्षा में ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। क्योंकि आज की वीडियो में वही रसायन विज्ञान का क्वेश्चन बतला रहे हैं जो आपके सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है, और ये सब क्वेश्चन आया हुआ है, पूछा गया क्वेश्चन सब है, ठीक है, और इंपॉर्टेंट सब क्वेश्चन है, तो आप सबको मालूम होना चाहिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा K two C R two O seven, ये आपका पोटेशियम डाइक्रोमेट का क्या है, रासायनिक सूत्र है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चार देख लीजिए, प्राथमिक सोने की शुद्धता है, प्राथमिक सोने की शुद्धता है कितना है, तो किसको नहीं मालूम बताइए। आए ये को क्वेश्चन है, कितना इजी क्वेश्चन है। और क्वेश्चन कब आया हुआ है देख लीजिए, बीपीएससी 2005, यानी BPSC exam 2005 में ये क्वेश्चन आया हुआ है, पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर सबको मालूम है ना, 24 कैरेट हो जाएगा, ठीक है। तो जिस ऑप्शन में 24 कैरेट देखोगे समझ जाना वो आपका राइट आंसर है। तो ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बाबू, ये सब क्वेश्चन का आंसर नहीं छोड़ना। चलिए चार क्वेश्चन हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर पांच देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर पांच आपका क्या है। चलिए क्वेश्चन नंबर आप पांच देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर पांच आपका क्या है। क्वेश्चन नंबर पांच आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए फटाफट हम आप लोग को बतला देते हैं। हेमेटाइट अयस्क, यानी हेमेटाइट अयस्क जो है किस धातु का अयस्क है, सबको मालूम होना चाहिए, लोहा धातु का अयस्क है। तो यहाँ पे लोहा लिख दिए हैं, ठीक है, याद रखना है, ठीक है। हम डायरेक्ट आप लोग को आंसर बतला रहे हैं। ये सब क्वेश्चन को छोड़ेगा तो पछताएगा, पक्का बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि ये सब क्वेश्चन जो है ना बार बार पूछा गया क्वेश्चन है और बार बार ये सब क्वेश्चन जो है प्रतियोगिता परीक्षा में आता है। कोई भी प्रतियोगिता परीक्षा हो, चाहे आपका बिहार एसएससी हो, बीपीएससी हो, SSC, railway, bank, कोई भी प्रतियोगिता परीक्षा हो, इंपॉर्टेंट है तो इंपॉर्टेंट है बाबू, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अब छह देख लीजिए, और ये क्वेश्चन देख लीजिए, आरआरसी हाजीपुर ग्रुप डी परीक्षा एक बारह दो हजार तेरह को आया हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छह, ठीक है, क्वेश्चन नंबर छह आपका है, परमाणु के केंद्र को क्या कहा जाता है? तो परमाणु के केंद्र को नाभिक कहते हैं, न्यूक्लियस कहते हैं, ठीक है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर सात में है आपका, परमाणु के केंद्र को क्या कहते हैं? नाभिक कहते हैं, लिख दिए हैं, ठीक है, नाभिक यानी न्यूक्लियस कहते हैं। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है RRC Delhi railway group D परीक्षा नौ ग्यारह दो हजार चौदह को ये क्वेश्चन आया हुआ है, यानी ये क्वेश्चन आलो, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अब सात देख ले, इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता कौन ही के, इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता के ही के, तो सबको मालूम होना चाहिए। तो इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता जो आपका है वो जे जे थॉम्सन है, यानी जे जे थॉम्सन याद रखना। अब ये, ये वाला क्वेश्चन कब आया है? आरआरबी ट्रेन क्लर्क एग्जाम 2007 को ये क्वेश्चन आया हुआ है। हम क्या बोले थे कि ये सब क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है, तो पूछा हुआ है ना, तो वो चीज आप लोग को बतला रहे हैं कि नहीं बतला रहे हैं कि कौन सा एग्जाम में कौन क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर आठ देख लीजिए, ग्रेफाइट और डायमंड कार्बन के क्या है, या लिख दिए हैं अपरूप है, तो अपरूप है तो अपरूप है, याद रखिए ग्रेफाइट और डायमंड कार्बन का क्या अपरूप है। और ये क्वेश्चन देख लीजिए, RRC Ranchi railway group D परीक्षा एक बारह दो हजार तेरह को आया हुआ है। तो इस प्रकार से ये सारे क्वेश्चन का आंसर हम बता दिए हैं, सबके सामने लिखा हुआ है। हेमेटाइट अयस्क जो है लोहा धातु का है, परमाणु के केंद्र को क्या कहते हैं, नाभिक कहते हैं, इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता जे जे थॉम्सन है, और ग्रेफाइट डायमंड कार्बन का अपरूप है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर नौ देख लीजिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर नौ आपका क्या है, ये भी क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। बायोगैस का मुख्य अवयव है, यानी बायोगैस का मुख्य अवयव क्या है, ठीक है। तो सबको मालूम होना चाहिए मीथेन होता है, जिसका रासायनिक सूत्र क्या होता है, सी एच फोर, याद रखना, ठीक है, सी एच फोर हो जाएगा, ठीक। बायोगैस का मुख्य अवयव है वो आपका सी एच फोर। ये वाला कब आया हुआ है देख लीजिए, कौन सा एग्जाम में आया हुआ है, Bihar SSC inter level exam दस बारह दो हजार अठारह प्रथम पाली में ये क्वेश्चन आया हुआ है, यानी ये क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दस देख लीजिए, विटामिन सी है, विटामिन सी है क्या है, तो एस्कॉर्बिक अम्ल है ना विटामिन सी, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं एस्कॉर्बिक, ठीक है, एस्कॉर्बिक अम्ल, विटामिन सी जो है वो आपका एस्कॉर्बिक अम्ल है, लिख दिया यहाँ पे। ये क्वेश्चन सीडीएस 1990 में आया हुआ है, यानी पूछा गया क्वेश्चन है। तो ऐसे भी आज के वीडियो में जो है पहले ही हम आप लोग को बोल चुके थे कि आज के वीडियो में क्या कर रहे हैं, रसायन विज्ञान यानी chemistry के 10 महत्वपूर्ण प्रश्न बतला रहे हैं, बतला रहे हैं कि नहीं बतला रहे हैं, वो भी आंसर के साथ बतलाए हैं, ठीक है। और ये सब क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है, हर हाल में कंप्लीट करना है, हर हाल में करना है, नहीं तो आप एग्जाम में पक्का बोलते हैं पछताओगे, ठीक है। जो अब तक चैनल को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो ना, तो फटाफट आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और जो अब तक वीडियो को लाइक नहीं किए हो तो फटाफट आप लोग लाइक कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो आप लोग को कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। चलिए धन्यवाद।